सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। आज के इस वीडियो में हम नवजात शिशु तथा बच्चों के लिए प्रयोग लाई जाने वाली एक दवा के बारे में जानेंगे जो कि एक कॉम्बिनेशन साइरप है और इसका जो मुख्य कॉम्बिनेशन है वह होता है अल्फा एमाइलेज तथा पेपाइन। और इस कॉम्बिनेशन के साइरप को आप सभी इसके सबसे पॉपुलर ब्रांड नेम से जानते हैं जो कि है Neopeptine syrup या Neopeptine ड्रॉप। यह Neopeptine के अलावा कई अन्य नामों से भी अवेलेबल है, जैसे कि Neucolic syrup, Bestozyme syrup, Acipeptine syrup तथा Carmitin syrup. और ये जो सभी साइरप है syrup के अलावा ड्रॉप फॉर्म में भी अवेलेबल है। इसी के बारे में पूरी डिटेल हम इस वीडियो में जानेंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक देखें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। वीडियो में सबसे पहले हम इस साइरप तथा ड्रॉप के कॉम्बिनेशन को जान लेते हैं, साथ ही क्या स्ट्रेंथ में ये कॉम्बिनेशन बनाया जाता है उसे हम जान लेते हैं। जो साइरप है उसमें अल्फा एमाइलेज 100 मिलीग्राम प्रति 5 ml की स्ट्रेंथ में तथा पेपाइन 50 मिलीग्राम प्रति 5 ml की स्ट्रेंथ में मिलाया जाता है। और जो ड्रॉप है इसमें अल्फा एमाइलेज 20 मिलीग्राम प्रति 1 ml की स्ट्रेंथ में तथा पेपाइन 10 मिलीग्राम प्रति 1 ml की स्ट्रेंथ में मिलाया जाता है। और जो ड्रॉप है इसमें कुछ ऑयल्स भी एक्स्ट्रा मिलाए जाते हैं, जैसे कि dill oil, anise oil, caraway oil, और ये सभी ऑयल्स 2 मिलीग्राम प्रति 1 ml की स्ट्रेंथ में मिलाए जाते हैं। अगर ध्यान से आप देखें तो इनकी जो स्ट्रेंथ है वो सेम ही रहती है। जो ड्रॉप है इसमें प्रति 1 ml दिया गया है और जो साइरप इसमें प्रति 5 ml दिया गया है। इस दवा में अल्फा एमाइलेज एक डाइजेस्टिव एंजाइम है जो हमारे खाने को पचाने में सहायता करता है, साथ ही नेचुरली सलाइवा द्वारा सेक्रेट किया जाता है। और जो पेपाइन है ये भी एक प्रकार का एंजाइम है जो खाने को, फूड को तोड़ने का कार्य करती है। और जो ड्रॉप में आपको तीन तरह के ऑयल बताए थे, ये कार्मिनेटिव ऑयल से जो पेट में गैस बनने तथा कॉन्स्टिपेशन को ठीक करने का कार्य करते हैं और इस तरह से सभी दवाइयाँ मिलकर बीमारी को ठीक करने का कार्य करती है। यहाँ पे आप एक बात ध्यान रखें, जो ड्रॉप है उसका प्रयोग 2 वर्ष से छोटे बच्चे में ज़्यादातर किया जाता है और जो साइरप है उसे 2 वर्ष से ज़्यादा उम्र के बच्चे में किया जाता है। अगर इसके पैकेजिंग की बात करें, जो ड्रॉप है 15 ml की पैकिंग में आती है और जो साइरप है 60 ml तथा 100 ml की पैकिंग में आती है। ड्रॉप आपको लगभग पंचानवे से छियानवे रुपये मिल जाती है और जो 60 ml की बोतल है ये भी आपको लगभग 90 से 100 रुपये मिल जाएगी। लेकिन जो 100 ml की बोतल है ये आपको थोड़ी महंगी मिलेगी, एक सौ तीस रुपये से लगाकर एक सौ साठ रुपये की एमआरपी में आपको मिल जाती है। जो भी आपको ईजिली मिले उसे आप खरीद सकते हैं। अब अगर बात करें इस ड्रॉप तथा साइरप की यूजेस की, किन किन बीमारियों में बच्चों को ये दी जाती है, तो यदि किसी बच्चे को पेट में गैस बनी हो, कॉन्स्टिपेशन हो, पेट में फुलाव आ गया हो, पेट में मरोड़ उसको चल रहे हो, तो इस समय इस ड्रॉप को दिया जाता है। साथ ही कोई बच्चा है जिसको खाना खाने के बाद या दूध पीने के बाद वो नहीं पच रहा हो, वापस मुंह में आ जा रहा हो, तब भी यह ड्रॉप या सायरप दी जाती है। और यदि किसी बच्चे को खाना खाने के बाद पेट में दबाव महसूस हो रहा हो तब भी इस सायरप को दिया जाता है। और कोई बच्चा है जिसको भूख नहीं लग रही हो, दूध पीने का मन नहीं करता हो, खाना खाने का मन नहीं करता हो, तब भी ये सिरप और ड्रॉप डॉक्टर द्वारा दी जाती है। ओवरऑल अगर बात करें तो पेट से संबंधित जो भूख की बीमारी है, गैस बनने की बीमारी तथा कॉन्स्टिपेशन की बीमारी है और वापस खाना मुंह में आने की बीमारी, इन सभी स्थितियों को ठीक करने के लिए ये सायरप बच्चों को दी जाती है। बहुत ही अच्छा बच्चों में रिजल्ट देखा गया है। अब बढ़ लेते हैं इसके साइड इफेक्ट की तरफ। क्या क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं? जनरली कोई साइड इफेक्ट नहीं देखा गया है, फिर भी यदि किसी को साइड इफेक्ट होता है उसको लूज मोशन की शिकायत हो सकती है या उसका स्टूल है जो सॉफ्ट हो सकता है, बच्चे में पेट दर्द हो सकता है, उसे ज़्यादा नींद आ सकती है। ये कुछ समस्याएं साइड इफेक्ट के तौर पर देखी गई। यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरे इफेक्ट मिले तो अपने डॉक्टर से मिले, सामान्यतः ज़्यादा नुकसान नहीं करते। अब बढ़ लेते हैं इसकी डोज की तरफ, कितनी मात्रा में ये बच्चे को दिया जाता है। अगर बात करें डो ड्रॉप के बारे में, कोई बच्चा है जिसकी उम्र एक महीने से लगाकर छः महीने तक की है तो उसे जीरो पॉइंट पाँच एम एल लगभग दस से बारह बूंद पूरे दिन में दी जाएगी। इसे अलग अलग दो या तीन टुकड़ों में डिवाइड करके देते हैं। और यदि कोई बच्चा है जिसकी उम्र छः महीने से लगाकर दो साल की है तो उसे जीरो पॉइंट पाँच एम एल से लगाकर एक एम एल दी जाएगी, जिसे दिन में दो बार अलग अलग टुकड़ों में दी जा सकती है। और यदि कोई बच्चा है जिसकी उम्र दो साल से ज़्यादा है और उसे सायरप देनी है तो उस समय दो एम एल से लगाकर पाँच एम एल सायरप बच्चे को दी जाती है, जो उनके बॉडी वेट के अकॉर्डिंग डॉक्टर द्वारा डिसाइड की जाती है। और इन ड्रॉप और सायरप दोनों का ही जो ड्यूरेशन रहता है सामान्य तौर से दस दिन से लगाकर पंद्रह दिन का होता है और कई बार आवश्यकता पड़ने पर इससे ज़्यादा भी दिया जाता है। और इस दवा को आप मेडिकल स्टोर पर बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन भी खरीद सकते हैं, परंतु मेरा एक निवेदन है, बच्चों में किसी भी प्रकार की दवा देने से पहले एक बार डॉक्टर से एडवाइस ज़रूर से ले लें। और इसी के साथ इस वीडियो को यहीं खत्म करता हूं। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए take care and be careful medicine users.